दोस्तों, आज थोड़ा मूड भयंकर वाला सीन है, आज लाइक नहीं रुकने चाहिए। मतलब भाई, आज सीन सेट कर दिया। अच्छा ये मैं बोलूँ आपको यार, चार जीबी वाला Graphic Card साथ में आई फाइव प्रोसेसर मिल जाए, एट जीबी रैम लाइट वाला फुल कैबिनेट और ये सब कुछ भाई दस ग्यारह हज़ार में। हाँ ये यस आज यही चीज़ करने वाले हैं यार। यकीनन मैंने भी जब सेट वेट करा, मामला पूरा एकदम टनटनाते हुए सेट हो गया। अब देखो, ये सारी कॉन्फ़िगरेशन हमने यूज़ करी है तो पीसी भाई धमाल मच गया और प्राइसिंग भी कम रखी है। एक चीज़ और बेस्ट यार बोलूँगा मैं ऑफलाइन आप विज़िट करोगे तो ये और सस्ता मिल जाएगा। ये प्राइसिंग मैं ऑनलाइन वाली बता रहा था। अमेज़न से भी आप चाहो तो परचेज वर्चेज कर सकते हो। बाकी लिंक विंक इन द डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएँगे। आज यार पूरा PC Build आपके साथ करूँगा। खरीदने वरीदने वाला सीन तो आप सेट कर लेना। बाकी आप बिल्ड कर सकते हो, साथ ही साथ ये टेस्ट भी करके दिखाने वाला हूँ क्या सीन रहता है। बाकी यहाँ जो भी पार्ट्स हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं again link are in the description बाकी हमारी वेबसाइट से भी आप परचेज कर सकते हो। राइट नो वेबसाइट अवेलेबल नहीं है, जल्दी आपको कमेंट में मिल जाएगी। बाकी तब तक आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना अगर परचेज करना हो तो। बाकी आओ सबसे पहले मैं आपको पार्ट्स दिखाता हूँ हम लोग यहाँ पे क्या क्या यूज़ करने वाले हैं, फिर बिल्ड करते हैं गेमिंग भी हो जाएगी आज एकदम जी टी फाइव टाइप। देखो यार पार्ट्स की बात कर लेते हैं। आप सबसे पहली चीज़ तो एक यार मैंने इस चीज़ों को थोड़ा यार इकट्ठा करने में टाइम लगाया, बट आपको झपाझप बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ अब क्या करनी है भाई, आपको चार हज़ार के पास प्राइसिंग में आराम से भाई एक किट मिल जाएगी जिसमें आपको मदरबोर्ड मिलेगा और एक आपको उसके अंदर प्रोसेसर मिल जाएगा इंटेल का। आई फाइव मिलेगा थर्ड जनरेशन, तो आई फाइव हमने यहाँ पे डाला है। साथ ही साथ भाई उसमें आपको रैम भी मिल जाएगी एट जीबी। तो ये एक ये सफिशिएंट पैकेज है और इसकी प्राइसिंग में मुझे ठीक ठाक लगी फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास। ये इस इतना ही बिलोंग करता है, आप सेपरेट भी खरीदो तो हाँ ये आप खरीद सकते हो। यहाँ सारे प्रोडक्ट्स का लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. बाकी मैंने यार कोशिश करी है जितना हो सके भाई दस हज़ार के अंदर रखने का, एक दो हज़ार रुपए ज़्यादा, एक एक हज़ार रुपए आपके ऊपर से लग सकते हैं मेजर, बाकी वैसे हो जाएगा। तो ठीक है, सबसे पहले मदरबोर्ड, प्रोसेसर और यहाँ पे रैम, तीनों मेजर चीज़ हमने कर ली। अब हमारा आता है मेजरली ग्राफिक। तो ग्राफिक्स आप यार फोर जीबी आपको उठाना है, डी डी आर थ्री होना चाहिए और ये वाला सही है, मैं आपको लिंक अगेन यार डिस्क्रिप्शन में दूँगा, वहाँ से लेना, क्योंकि इनके पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट सपोर्टेड वाला भी होना चाहिए। तो ये एक चल जाएगा आपका आराम से। अब देखो यही है, अगर आप जेब्रोनिक्स वेब्रोनिक्स का लोगे तो पाँच सौ तीन सौ महँगा मिलेगा और ये वाला अगर लोकल ब्रांड लेते हो ये और सस्ता मिल जाएगा। एक चीज और है, ये सारी प्राइसिंग भाई मैं ऑनलाइन की बता रहा हूँ, ऑफलाइन शायद ये पीसी आराम से नौ हज़ार या नौ हज़ार पाँच सौ में भी बन जाए इजिली, ऑनलाइन थोड़ा सा बढ़ जाता है। ठीक है, ये अपना दो, दोनों चीजें हो गई, मतलब बहुत सारी हो गई ना, प्रोसेसर, रैम, मदरबोर्ड और GPU. और उसके बाद आ जाती है एक स्टोरेज। तो स्टोरेज तो चलो ठीक है, आपको टू फिफ्टी सिक्स जीबी साटा वाली उठानी है, क्योंकि एनवीएमई का हमारे मदरबोर्ड में स्लॉट नहीं है, ये एक दुख वाली बात है। ये इसलिए यार हमें साटा ये वाली यूज करनी पड़ेगी, चलो कोई नहीं। इसके अलावा भाई हमारे पास बेसिकली आ जाता है कैबिनेट वाला कार्ट। अब कैबिनेट भाई टोटली आप पे डिपेंड करता है, जितने पैसे बचे उसमें कैबिनेट पर प्लस आपको एस एम पी एस लेनी पड़ेगी। अब मेरे पास ये जो आप देख रहे हो ना, ये पंद्रह सौ रुपए में मैंने खरीदी थी, ऑफलाइन लेकिन ली थी, तो ऑनलाइन तो मिलना मुश्किल है। इसमें सबसे बढ़िया चीज क्या है भाई, कैबिनेट में लाइट भी मिल जाती है और साथ ही साथ भाई हमें यहाँ पे एक यार पावर सप्लाई प्री इंस्टॉल मिलती है। तो ये एक चीज है। तो मैं वैसे प्रेफर करूँ ऑफलाइन ही लेना यार, कैबिनेट हो सके तो बहुत सस्ते में मिल जाएगा। ऑनलाइन वही आपको पच्चीस सौ या फिर एक एक दो का मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, है ही नहीं दुकान तो क्या करोगे, तो वो वाला खरीद सकते हो। आप तो हैरान हो जाओगे अगर ये बताऊँ तो। ये देखो यार, ये एक कैबिनेट मैंने आठ सौ रुपए का भी खरीदा था, देख सकते हो, बहुत पहले यूज किया था। तो ऐसे बहुत सारी चीजें ऑफलाइन में बड़ी सस्ती मिलती है। ये हमारे कंप्लीटली पार्ट्स है, सारे अमेजिंग है। Four GB graphic card I five आ गया और एट जीबी रैम आ गया और पावरफुल एक कलरफुल वाला एक कैबिनेट भी। तो ये सब कुछ बाकी आओ यार बिल्ट हो जाए। अब सबसे पहले तो भाई अपना थोड़ा किट वाला मामला आ जाता है, तो सारी सामग्री मेरे हाथ में, तो चलो यार फटाफट से सेट कर देते हैं। सबसे पहले मदरबोर्ड में यार तीन चार चीजें समझ लो। ये अपना सीपीयू का एरिया आ गया, ये अपना रैम का एरिया आ गया, ये आ गया Graphic Card का। मेजर यही समझना था। ये एसएसडी के लिए यार साटा स्लॉट मिलते हैं और इसमें मेन दो ही कनेक्शन होता है, एक ये मदरबोर्ड को पावर देने वाली केबल और एक आपको यार प्रोसेसर की। बस इतना सा काम है, ये सब सेट करना है। सबसे पहले प्रोसेसर का करते हैं, तो ये स्लॉट में यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। ये आ गया भाई अपना बेहतरीन सा प्रोसेसर जो हमें पूरे किट विट के साथ यार सामग्री के साथ मिला है बेसिकली। तो इसको यार आपको यहाँ ये देख रहे हो, ये साइन और ये वाला साइन, ये दोनों मैच कराने और इतना सिंपल काम यार, मैं तो ये आँख बंद करके भी कर दूं लग रहा है। ये लो सेट हो गया। इसके बाद भाई थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे थर्मल पेस्ट अप्लाई कर देते हैं। वैसे इसकी यार ये ज्यादा हो गया थोड़ा सा, पर हाँ, इसकी जरूरत आपको पड़ेगी नहीं क्योंकि आपके पास नया नया फैन होगा, नए फैन के अंदर यार ये चीज यहाँ पे थर्मल पेस्ट आपको मिलती है प्री इंस्टॉल। तो अपना क्या सीन है, अपना तो यार काफी बार यूज हो गया ये फैन, तो इसलिए हम लोग यार यही वाला ऐसे कर देते हैं और ये मैंने कर दिया सेट। अच्छा ये ये इंटेल वालों के ये बहुत घटिया से रहते हैं, तो इसको आपको अच्छे से सेट करना पड़ेगा, पुश वुश करके सीख लो चाहो तो यार, वरना ये खराब भी हो जाते हैं क्लैंप। एक बार फैन अच्छे से सेट हो गया तो आप यहाँ ध्यान से देखोगे तो यहीं पे आपको हमेशा यार सीपीयू के लिए सीपीयू फैन देख सकते हो यार, ये वाला स्लॉट हमेशा यहाँ पे होता है, स्लॉट को यार नजरअंदाज मत करो। और यहाँ पे यार यस ये आ गई अपनी फैन की वायर टोटली, और इसी के साथ प्रोसेसर सेट हो गया है। अगला पार्ट भाई रैम इंस्टॉल करना, ये भी बच्चों का खेल है। तो अगेन भाई स्लॉट को आपको यार यहाँ पे जज करना है, एक रैम है तो आराम से हम लोग भाई रैम वाले स्लॉट में से फंसाएंगे, क्लिप दबाएंगे और सेट हो गया है। अच्छा दोस्तों ये काम करते ही अपना ऑलमोस्ट हाफ वर्क डन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको यार बेसिकली cabinet मेजर यूनिट उठा लेनी है और यहाँ मैं देख सकते हो यार इनबिल्ट वाला लिया है, यहाँ पे पावर सप्लाई इनबिल्ट लगी है, तो ये पूरा सेट ऑन हो रखा है। अब इसको सीधे इंस्टॉल मारते हैं। तो ये लो भाई ढांचा हम लोग लेके यहाँ पे आ चुके हैं। अब सबसे पहले कैबिनेट में अपना पावर सप्लाई तो है ही, चलो ठीक है। आपको यार मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर भी है आईओ शील्ड मिलेगी, ये जरूरी रहता है। और इसमें ये जो तीन वाले होते हैं ये हमेशा नीचे आते हैं, तो इसको आप बेहतरीन तरीके से यहाँ सेट कर दो। ये पहले सेट करना जरूरी है, बाद में नहीं, क्योंकि बाद में तो भाई आपका मदरबोर्ड आ जाएगा। तो ये बेसिकली अपना मेजर यूनिट जिसको अभी हमने सेट किया था वो आ गया। अब इसको आपको सिंपली भाई यहाँ पे देख सकते हो ये स्लॉट आपको मिलते हैं ना, इसमें हमें बेसिकली सेट कर देना। तो इसको स्लाइटली आप ले जाओ और इस हुक के साथ थोड़ा अटैच वटैच करके बेस्ट तरीके से इसको सेट कर दो, ठीक है। एक बार ये चीज हो गई ना तो आपका बहुत सारा काम हो गया। बस अब यार स्क्रू अप कर देना। स्क्रूज कहां से मिलेंगे, ये कैबिनेट के साथ आपको साथ में एक सेट मिलता है। कोई भी कैबिनेट ओपन करोगे ना फर्स्ट टाइम तो मिल जाएगा। लाइक this यार वन मैं आपको इंस्टॉल करके बता देता हूँ। यहाँ पे ऐसे ही आपको मदरबोर्ड में स्लॉट सेट करना है और यहाँ पे ये देखो यार इसको स्क्रू अप कर देना है। ये इंपॉर्टेंट काम है, कम से कम चार स्क्रू कर देना, चार तो फाइन है बट हैवी मदरबोर्ड में तो ज्यादा चाहिए। मोस्टली वैसे सारा काम तो हो गया, बस एसएसडी लगा देते हैं एक और यार चीज। तो ये देखो मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना एसएसडी के साथ कि आपको ये, ये देखो एक साटा केबल आपको मिलेगी ऐसी तरीके की, तो इसके एक केबल तो आपको मदरबोर्ड में लग जाएगा और सेकेंडरी आपकी जो एसएसडी रहेगी ना इसमें एक होता है, ये हो गया आपका पावर के लिए और ये डेटा के लिए। तो डेटा के लिए साटा यूज करेंगे तो ये वाली केबल मैं यहाँ लगा देता हूँ और इसको हम लोग यार जब पावर सप्लाई की केबल लगाएंगे तभी लगा देंगे, ओके।
अब मेजर भाई अपना वायर्स का काम आ गया है। वायर देख के भाई हक्का पक्का आदमी हो जाता है बट ये कुछ भी इतना इजी है ना, दो तीन क्लिक में। बस यहाँ पे यार वायर्स में देखो, सबसे पहले तो आपकी एक हेल्दी केबल जैसा मैं स्टार्टिंग से बता रहा था, एक अगर टाइप की केबल आपको दिखेगी तो समझ जाओ ये मदरबोर्ड के लिए तो ये रहा देखो इतना बड़ा स्लॉट इसी के लिए भाई। बस इसको ऐसे करके उसेड़ दो, इसमें थोड़ी ताकत लगेगी। इसको सेट नहीं करा तो भाई पीसी नहीं चलेगा तो इसको बेस्ट तरीके से सेट कर देना। एक ये वायर थी और सेकंड वाली आप देखोगे तो इस तरीके की आपको दिखेगी, ये सीपीयू के लिए आ गई। बस दो ही वायर थी यार सीपीयू के लिए मैंने आपको बताया था, यहाँ एक सॉकेट अपना, ये मैंने यहाँ पे कर दिया कनेक्ट तो ये भी अपना यहाँ पे डन हो गया। तो सेम सीन था, बस वायर मैनेजमेंट थोड़ा कर लेना अपने हिसाब से। तो ये दो वायर ही होती है मेन अगर Graphic Card होता तो उसके अंदर चाहिए। Graphic Card है अपना, पर उसको एक्सटर्नल पावर की ज़रूरत नहीं। साथ ही साथ लगे हाथ भाई साटा को भी पावर दे देते हैं, मैंने बोला था। तो you can see यार साटा लिखा हुआ आपको दिख भी जाएगा और इसको मैं यहाँ पे सिंपली इसके अंदर मार दिया भाई हमने कनेक्ट और इसी के साथ एसएसडी भी रेडी हो गया। सिस्टम पूरा पावरफुल हो चुका है, सब कुछ डन हो गया है। बस अब हमारे फ्रंट के कनेक्शन बचे हैं। तो आप ये बटन नहीं देखते हो स्टार्टिंग में जिससे आपका ऑन होता है या फिर यू यूएसबी ये वाले हो गए या ऑडियो इनको कैसे कनेक्ट करें? तो आपको कैबिनेट के साथ भाई तीन वायर्स मिलेगी, एक ये फ्रंट के कनेक्शन आ गए, एक यूएसबी के लिए आ गया और एक ऑडियो के लिए आ गया। सबसे कोने में अपना ऑडियो वाला मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। उससे थोड़ा बीच में आपको यार यूएसबी वाला मिल जाएगा तो ये भी मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। सबके नीचे लिखा रहता है, ये देख रहे हो जैसे पीसीआई एक्स वन लिखा है तो यहाँ पे लिखा हुआ है एच डी ऑडियो। ये दो मेन होते हैं और एक होते हैं भाई ये फ्रंट वाले तो इसके लिए आपको मैनुअल चाहिए होगा। मैनुअल से आप देख के ज़रूर कनेक्ट कर लेना बेहतरीन से, वरना पीसी नहीं चलेगा तो ये थोड़ा मेन है। इसके अलावा भाई अगर आपके कैबिनेट में थोड़ा आर जीबी आर जीबी है तो उसकी लाइटनिंग को भी आपको यार साटा, ऐसी साटा केबल जिससे एसएसडी लगाई थी ना, वैसे ही यार ये मोलेक्स वालों से पावर दे देना है। उसके जैसा जैक ढूंढना, जो भी एक्सटर्नल आपको फ़ैन दिख रहा हो या एलईडी, बस उसको कनेक्ट कर देना। चलिए सारा काम डन हो गया और लास्ट यूनिट अपना यार यस Graphic Card फोर जीबी वाला, इसे कैसे रोक सकते हैं भाई? तो आओ इसे भी जरा फटाफट से मारे। ये उठाया भाई जीपीयू और ये एकदम रैम की तरह सेम है, तो ये आपको यहाँ पे पीसीआई एक्सप्रेस का स्लॉट मिल जाता है। बस इसके अंदर आपको ये Graphic Card को सही से इंप्लीमेंट कर दो और एक बार डन हो जाए तो भाई इसको थोड़ा अच्छे से प्रेस व्रेस करके ये आपके यार स्लॉट में एकदम फिक्स हो जाएगा बेहतरीन। इसमें तो पावर की ज़रूरत नहीं थी, वरना पावर देनी पड़ती। और इसी के साथ पीसी अपना तय तय हो चुका है। और एट द एंड भाई ये अपना PC build यहाँ पे पूरी तरीके से डन हो गया, मतलब जितनी चीज़ें थी। अब इसको टेस्ट करने का टाइम है, ठीक है यार। सिस्टम बरखुदार यहाँ पे सेट हो गए, मॉनिटर आ चुका है और ये रहा भाई अपना धुआंधार जो सिस्टम चल रहा है। अब इसको यार चलाता हूँ, सबसे पहले तो यहाँ पे ऑन करते हैं। तो here we go भाई, फुल आरजीबी का फन आपको थोड़ा बहुत इस कैबिनेट में मिल जाता है, साथ ही साथ सिस्टम सही चल रहा है। And here we are going for the display, let's see. तो ये लीजिए सर, ये वाली एसएसडी जो मैंने इसमें इंस्टॉल करी है, इसमें पहले से ही मैंने विंडोज़ इंस्टॉल कर रखी थी, तो डायरेक्टली उसे ओपन कर देता हूँ यहाँ पे। अब एक चीज मैं क्लियर कट बता देता हूँ भाई, Windows installation is easy process. आपको आई बटन पे हमारी टॉप क्लास वीडियो मिल जाएगी, फुल एकदम खतरनाक, टेन की भी इलेवन की भी। इलेवन तो वैसे आप नहीं चलाओ तो अच्छा है, टेन ही ज्यादा सही रहेगा इस सिस्टम पे। तो here we go, ये आ गई भाई अपनी यार विंडोज़ टेन कंप्लीटली, मतलब कि यार इसमें जो मैंने पहले से सेट कर रखी थी। एंड here यार सारे ऐप्स वैप्स मैंने इसमें पहले से ही एसएसडी में जो थे सारे लोड आउट हो गए हैं, here you can see. अब टेस्टिंग गेम वेम टेस्ट की तो बात करते हैं, बाकी ये मेजर सीन है। अब विंडोज तो काफी अगर अगेन यार स्मूथ चल रही है, कोई वो दिक्कत नहीं है। अगेन हमने यहाँ पे एसएसडी यूज करी है, सारी चीजें एकदम टॉप क्लास वर्किंग कर रही है।
मज़ा आएगा एक नॉर्मल काम के लिए। बाकी यस दोस्तों, बात रही है ग्राफिक की तो आप लोग बोलो तो यहाँ पे आप सबसे पहले सिस्टम देख सकते हो। फुल मौज में भाई अपना प्रोसेसर, नीचे Graphic Card चल रहा है 4GB वाला। और अगर मैं वापस से सिस्टम पे आता हूँ तो मैं यहाँ पे यार क्या करता हूँ, window plus R plus D X D I A G करके ये रहा यार सारा panel. And here you can notice भाई क्या क्या हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो आई फाइव थर्ड जनरेशन अपना धुआंधार चल रहा है, चार कोर चार थ्रेड के साथ super processor, eight GB RAM आपकी आ गई, ये दोनों मेजर चीज थी। और साथ में साथ मैं डिस्प्ले में यहाँ पे चलता हूँ तो एनवीडिया का अगेन यार ये हमने लगा रखा है जो कार्ड, और इसमें चार जीबी अपने को यार वी रैम मिलती है। तो ये पूरा स्टैंडर्ड सीन है जो काफी तगड़ा सीन हो रखा है। और विंडोज की क्वालिटी आपको बेस्ट मिलती है, मतलब हाँ ये स्क्रीन क्वालिटी, रेजोल्यूशन बेस्ट मिलता है, पीसी अपना सही चल रहा है, एक नंबर। बाकी ये यार ओवरऑल सीन था। अब देखो विंडोज मैंने आपको चला वला के पूरा एकदम कंप्लीटली दिखा दिया। अब देखो इसकी परफॉर्मेंस चेक अगर आप बोलोगे तो एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकते हैं। बाकी देखो सिंपल वर्ड में बताऊं तो हमने यार इन सब पार्ट्स पे यार टेस्टिंग कर रखी है। लाइक अगर आप यार जीपीयू टेस्ट देखना चाहते हो तो आपको आई बटन पे वीडियो मिल जाएगी। अगेन हमने इस पे GTA 5 चलाई थी, देखो डिसेंट है ये जीपीयू। अगर आपको मैं एक कंसिडरेबल GTA 5 गेम लेके चलता हूँ, लोगों को काफी पसंद है, तो उस गेम में आपको 40 के आसपास एफपीएस मिल जाएंगे, एकदम लो ग्राफिक्स पे बता रहा हूँ। हाँ अगर आप एफपीएस बढ़ाना चाहते हो तो आपको ग्राफिक्स लो ही रखने पड़ेंगे, हाई कर दोगे तो वही फिर यार थोड़े एफपीएस कम हो जाएंगे, 20-25 के आसपास पहुंच जाएगा। हाँ ये Graphic Card के साथ तो इतना भी खतरनाक Graphic Card नहीं है अगेन, बट हाँ इस पीसी के साथ अगर चार जीबी आपको Graphic Card चाहिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है। ये हमने गेम्स ट्राई करी थी, वो सब चीजें आप देख सकते हो ऑन स्क्रीन आपके आ ही रहे, तो मतलब एफपीएस काउंट क्या रहता है। तो एट the end भाई डिसेंट है, आपका हल्का फुल्का गेमिंग का काम है तो आप खेल सकते हो। मतलब टाइम पास अपने थोड़ा होता है ना, दोस्तों के साथ खेल लिया माइनक्राफ्ट, माइनक्राफ्ट ऑनलाइन खेलना है, वहाँ माइनक्राफ्ट में तो धुआंधार एफपीएस या ऐसी गेम्स आप खेल सकते हो। बाकी इसके अलावा तो बाकी सारे काम में ये एट वन एकदम टॉप टू जो है, अगर आप ऑफिस वर्क के लिए या बिजनेस पर्पस के लिए, ये वर्ड हो गया, पावर पॉइंट, एक्सेल, ये सब चीजें चलाना है, ये सब तो बहुत बेसिक इसके लिए हलवा एकदम आराम से बना देगा। साथ ही साथ भाई ये फुल की आपको फोटो एडिटिंग करनी है, फोटोशॉप वाला सॉफ्टवेयर, वो थोड़ा लैग ही रहता है, बट हाँ वो भी काफी हद तक इस Graphic Card के कारण स्मूथनेस है, ठीक ठाक है, आपका काम चल जाएगा। प्रीमियर प्रो भी आप चला सकते हो, हल्की फुल्की एकदम एडिटिंग कर सकते हो, बाकी यहाँ एक्सपोर्ट में टाइम लगेगा। इसके अलावा भाई स्ट्रीमिंग करना, ऑनलाइन सर्विसेज यूज करना, एक क्लास भाई, इस पे आप क्लाउड गेमिंग से बहुत अच्छी परफॉर्मेंस भी ले सकते हो। तो हाँ पीसी आपका बहुत डिसेंट है भाई, ग्यारह बारह हजार मतलब दस के आसपास की रेंज में आपको मिल जाएगा, ऑफलाइन ज्यादा सस्ता अगेन मैं बोलूंगा। बाकी ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था, होप सो आपको पीसी तगड़ा पसंद आया हो, मेरे हिसाब से तो माइका लाल है, मजेदार। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।